आप देख रहे हैं chauhan videos और आज IGNOU की तरफ से एक बड़ी अपडेट जारी की गई है। IGNOU की तरफ से DECEMBER 2023 के एग्जाम की फाइनल डेट्स को रिलीज कर दिया गया है। तो आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, आप इस वीडियो को इसलिए पूरा जरूर देखें और अंत तक देखें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप IGNOU के स्टूडेंट हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें। तो अब सीधा वीडियो की शुरुआत करते हैं। ये जो आप इस समय स्क्रीन पर देख पा रहे हैं ये IGNOU की तरफ से रिलीज की गई फाइनल डेट शीट है। इससे पहले भी डेट शीट आप जानते हैं कि IGNOU की तरफ से रिलीज की गई, लेकिन वो सबके सब date sheet tentative date sheet होती थी, यानी कि वो डेट शीट की जो थी वो संभावित डेट शीट थी। संभावित डेट शीट और फाइनल डेट शीट में फ़र्क होता है कि जो टेंटेटिव डेट शीट्स होती हैं उनमें चेंज किया जा सकता है। जिस तरीके से शुरुआत की जो कुछ डेट शीट आई थी उनमें जो एग्जाम डेट थी वो 1 दिसंबर से लेकर पाँच दिसंबर, पाँच जनवरी तक थी, यानी कि 1 दिसंबर से एग्जाम शुरू होकर 5 जनवरी 2024 तक चलेंगे। लेकिन जो इससे पहले वाली 19 सितंबर की जो डेट शीट आई उसमें चेंज कर दिया गया और 1 दिसंबर से लेकर 9 जनवरी 2024 तक आपके एग्जाम रखे गए। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि टेंटेटिव डेट शीट्स में बदलाव किया जा सकता है, इसलिए स्टूडेंट जो है वो हमेशा उनके लिए फाइनल डेट शीट जो होती है उसका ज़्यादा महत्व होता है। और फाइनल डेट शीट आपके लिए आज रिलीज कर दी गई है, जो कि आप यहाँ पर इस समय स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसमें इंस्ट्रक्शंस क्या दिए गए हैं, सबसे पहले बताया गया है आपके जो एग्जाम्स है वो मॉर्निंग सेशन में 10 बजे से लेकर 1 बजे तक और इवनिंग सेशन या फिर आफ्टरनून सेशन जिसको कहते हैं वो 2 बजे से 5 बजे तक होंगे। लेकिन एक्चुअल ड्यूरेशन जो है वो आपके क्वेश्चन पेपर में ही आपको पता चलेगी, क्योंकि क्वेश्चन पेपर कुछ 2 घंटे के होते हैं, कुछ 1.5 घंटे के होते हैं, कुछ पूरे 3 घंटे के होते हैं। उसके बाद हॉल टिकट जो है वो जल्दी ही आपको IGNOU की वेबसाइट पर जारी कर दिया जाएगा, जहां पर से आप उसको डाउनलोड कर पाएंगे। उसके बाद स्टूडेंट में note that there can be possibility of last minute change of examination centre due to unavoidable circumstances, यानी कि आपके जो एग्जामिनेशन सेंटर है उसको लास्ट मिनट में चेंज किया जा सकता है। अगर ऐसा कहीं पर होता है कि आपका एग्जाम हॉल फिल हो गया है या वो एग्जाम हॉल इस समय अवेलेबल नहीं है, तो ऐसा भी कई बार पिछले सेशन में हुआ है कि आपका एग्जाम 2 दिन बाद है और आपका एग्जाम सेंटर जो है वो उस सब्जेक्ट के लिए उसको चेंज कर दिया गया, क्योंकि वहाँ पर कोई और चीज़ होनी है या फिर वो इस समय अवेलेबल नहीं है। तो इस तरीके की कुछ चीज़ें IGNOU में होती रहती हैं। आप जानते हैं कि IGNOU के साथ साथ बाकी यूनिवर्सिटीज और रेगुलर यूनिवर्सिटीज है, वहाँ पर भी रेगुलर यूनिवर्सिटीज़ के अलावा स्कूल्स के बच्चे होते हैं, उनके भी एग्जाम्स होते हैं, अलग-अलग कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होते हैं, उनके लिए भी एग्जामिनेशन सेंटर चाहिए होते हैं। फिर IGNOU को भी अपने एग्जामिनेशन सेंटर के लिए अलग-अलग इंस्टीट्यूट्स, अलग-अलग कॉलेजेस, अलग-अलग जो स्कूल्स है उनसे बात करनी पड़ती है। तो इस हिसाब से कई बार इस तरीके से होता है कि आपके जो एग्जामिनेशन सेंटर है उसको चेंज किया जा सकता है लास्ट मिनट में।
उसके बाद लैंग्वेज के बारे में जानकारी दी गई है कि आप जिस भाषा में आपका कोर्स ऑफर किया जाता है उस भाषा में आप उसके आंसर्स को लिख सकते हैं। यानी कि अगर कोई कोर्स है जो कि इंग्लिश और हिंदी में अवेलेबल है, उसका मतलब यह है कि उसकी आंसर शीट में आप उसके आंसर्स को इंग्लिश या फिर हिंदी में लिख सकते हैं। यहाँ पर जो जानकारी यहाँ पर साफ-साफ दी गई है, आपको आंसर शीट जो होती है उसमें जब मीडियम लिखा हुआ आएगा उसमें जिस भी भाषा में आपको लिखना है, हिंदी में लिखना है तो हिंदी में, इंग्लिश में लिखने हैं आपने आंसर है तो इंग्लिश में लिख देना और उसके बाद फिर अपना आंसर जो है आप उस हिसाब से जो है वो लिख सकते हैं। उसके बाद बताया गया कि कौन-कौन से क्वेश्चन पेपर जो है वो एमसीक्यू टाइप आएंगे। B N S zero four one और जीरो फोर टू अब डिस्क्रिप्टिव टाइप होते हैं, तो ये जानकारी दी गई है। क्लास ऑफ एग्जाम जो है वो कंसीडर नहीं किया जाएगा। बताया गया कि कौन से ग्रुप है जिनके एग्जाम जो है वो एक साथ कंडक्ट करवाए जाते हैं। उसके बाद अगर हम देखें तो एक दिसंबर दो हज़ार तेईस शुक्रवार के दिन, फ्राइडे के दिन आपके एग्जाम शुरू हो रहे हैं, जो कि आपके जो एग्जाम्स है वो चलेंगे सीधा नौ जनवरी दो हज़ार चौबीस तक। यानी कि जो उन्नीस जनवरी, उन्नीस सितंबर की जो डेट शीट आई थी उसमें जो नौ जनवरी तक आपके एग्जाम जो है कंडक्ट करवाने के लिए कहा गया था उसको इस बार भी वही रखा गया है। यानी कि फाइनल डेट शीट जो आपकी है उसमें ये जानकारी दी गई है कि एक दिसंबर से लेकर आपके नौ जनवरी तक आपके एग्जाम चलने वाले हैं। कुछ आ, कुल मिलाकर थर्टी थर्टी वन डेज आपके एग्जाम चलेंगे, यानी कि इकतीस दिन आपके टोटल एग्जाम चलने वाले हैं। बीच में जो भी छुट्टी वगैरह होगी उसको यहाँ पर इंक्लूड नहीं किया गया है, जैसे कि क्रिसमस डे हो गया, संडे हो गया, इन सब डेज को यहाँ पर जो कैलकुलेट है वो नहीं किया गया है। तो आपके एक दिसंबर से लेकर नौ जनवरी तक आपके एग्जाम चलने वाले हैं। ये डेट शीट आप डाउनलोड कर लीजिए। ये डेट शीट आपको मेरे Telegram channel Chauhan videos YT पर मिल जाएगी, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही।